जय श्री राम। अगर इतिहास के पन्नों को पलट कर देखा जाए तो जिस जिस को भी श्राप मिला है उस उसको प्रभु के दर्शन हुए। ईश्वर की तरफ से मिलने वाला हर एक पुष्प अगर वरदान है तो हर एक कांटा भी वरदान ही समझें। मतलब अगर आज मिले सुख तो आप खुश हों, तो अगर कोई दुख विपदा अड़चन आ जाए तो घबराएं नहीं, क्या पता वो अगले किसी सुख की तैयारी हो एक दिन। श्री रामायण जी में दो ऐसे संवाद मिलते हैं, दो ऐसे तथ्य मिलते हैं जिनसे हम अच्छी तरह से समझ सकते हैं श्राप और वरदान या अनुकूलता और प्रतिकूलता में कैसे जिया जाता है, या कैसे हमें उनसे संतुष्टि प्राप्त होती है, कैसे हमें उनसे एक आत्मविश्वास मिलता है। महाराजा दशरथ की संतान नहीं थी और जब उनकी संतान नहीं हो पा रही थी तो वो बहुत दुखी रहते थे। पर ऐसे समय में उनको एक बात सांत्वना देती थी, उनको आशा देती थी एक बात। वो कौन सी बात थी? वो बात ये थी कि जब महाराजा दशरथ के तीर से श्रवण के माता पिता प्राण छोड़ रहे थे तो उन्होंने दशरथ को श्राप दिया था कि एक दिन तुम भी अपनी संतान के वियोग में हमारी तरह तड़प तड़प कर मरोगे। अब क्योंकि दशरथ के माता पिता ने उनको श्राप दिया था, लेकिन आज दशरथ के लिए वो श्राप वरदान सिद्ध हो रहा था। उनको ये आशा थी कि श्राप को फलीभूत होना है, इसलिए मैं निसंतान तो रह नहीं सकता। दशरथ को पता था कि उनका श्राप फल अवश्य देगा, तभी तो मैं तड़प तड़प कर मरूंगा, तभी इसका मतलब मेरी संतान अवश्य होगी। देखिए यहां कितना बड़ा श्राप है जो उनके लिए वरदान सिद्ध हो रहा है, साथ में उनको एक आत्मविश्वास भी दे रहा है कि उनका श्राप फलीभूत होगा, और कब होगा? तब होगा ना जब मुझे मेरी संतान होगी। इसी प्रकार श्री वाल्मीकि जी की श्री रामायण जी में <coughs> वर्णन मिलता है कि सुग्रीव जी जब <coughs> माता सीता की खोज में वानर वीरों को पृथ्वी के अलग-अलग दिशाओं में भेज रहे थे, तो उनके साथ-साथ उनको उन दिशाओं के बारे में बता भी रहे थे कि उधर कौन सा देश मिलेगा, कौन सा तालाब मिलेगा, कौन सा पर्वत मिलेगा, कौन सा उनको बाग बगीचा मिलेगा। ये सारी बातें वो उनको बता रहे थे। और उनकी ऐसी भौगोलिक ज्ञान को देख करके भगवान श्री राम बहुत प्रसन्न भी थे और हतप्रद भी थे।
तब उन्होंने सुग्रीव जी से पूछा कि हे महाभाग, आपको पूरी पृथ्वी की भौगोलिक परिस्थिति का ज्ञान कैसे है? तो तब महाराज सुग्रीव ने कहा कि जब बाली मुझे मारता था और मे, मेरे पीछे पीछे दौड़ता था तो मैं भागता भागता बाली के डर से, के भय से मारा मारा पूरी पृथ्वी पर घूमता रहा और मुझे कहीं भी शरण ना मिली। इसी चक्कर में मैंने पूरी पृथ्वी छान मारी और इसी दौरान मुझे सारे भूगोल का ज्ञान हो गया। अब अगर सुग्रीव पर यह संकट ना आया होता तो उन्हें भूगोल का ज्ञान नहीं होता और माता जानकी की खोज करना कितना कठिन हो जाता। तो अनुकूलता भोजन है, प्रतिकूलता विटामिन है और चुनौतियां वरदान हैं। <clears throat> जो उनके अनुसार व्यवहार कहे वही पुरुषार्थी। जय श्री राम।